दोस्तों नमस्कार। दोस्तों आज जिस पौधे के बारे में बात करने जा रहे हैं वह सब्जी है, पर इसकी सब्जी कोई कोई ही बनाता है, लेकिन जूस, सलाद, हलवा बहुत लोग बनाकर खाते हैं। यही नहीं, इसकी चीनी व औषधियाँ भी बनाई जाती हैं। अब भले ही इसकी चीनी खूब बनाई जाती हो, लेकिन इसका स्वाद सभी को नहीं भाता है, परंतु फिर भी एक दो टुकड़ा खाकर खुशी अवश्य मिलती है, क्योंकि इसके गुण करोड़ों के हैं और खूब पोषक तत्वों, मिनरल से भरपूर हैं। तभी तो इसे अनेक रोगों की पक्की दुश्मन माना गया है। अब दोस्तों यह भी बता दें कि इसकी खेती सभी जगह होती है, खूब होती है, वर्ष भर यह मिल भी जाती है, लेकिन सलाद में इसे याद कम ही लोग रख पाते हैं। अब इसका कारण स्वाद है या कुछ और है, यह अलग विषय है, लेकिन इसका रंग भी खूब सुंदर होता है और रस भी खून जैसा लाल व गाढ़ा होता है, क्योंकि इसमें लोह तत्व की भारी मात्रा होती है। तभी तो यह पीलिया में उपयोगी, खून तेजी से बढ़ाने वाली मानी गई है। तो दोस्तों यह नायाब सब्जी सलाद है चुकंदर, जिसे बीट रूट भी कहते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं चुकंदर के विभिन्न भाषाओं में नामों के बारे में। दोस्तों इसे संस्कृत भाषा में रक्त गुंजनम, पालंकी, हिंदी में चुकंदर, रक्तग्रजन, वहीं कन्नड़ भाषा में सेन सीरा, ने सीरा, वहीं तमिल भाषा में सेन सिरई, बंगला में बीट पलंग, मराठी में बिप फ्रूट, अंग्रेजी भाषा में इसे कई नामों से पुकारते हैं। इसमें beetroot, garden beet, red beet, sugar beet, वहीं व्हाइट शुगर बीट तथा foliage beet, leaf beet, spinach beet आदि नामों से इसे जाना जाता है। वहीं इसे लैटिन भाषा में बीटा वल्गेरिस आदि भी कहकर पुकारा जाता है। यही नहीं, इसे सक्करी चुकंदर, पलंग शाक, बीट पलंग, कॉमन बीट तथा टेबल बीट आदि कहकर भी पुकारा जाता है। यही नहीं, इसे डिनर बीट, गोल्डन बीट भी कहते हैं। इसके गुणों के कारण इसे सुपर फूड की भी संज्ञा दी जाती है। इस प्रकार चुकंदर के विभिन्न भाषाओं में नाम होते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं चुकंदर के उत्पत्ति स्थान के बारे में। तो दोस्तों बता दें कि चुकंदर को सारे भारतवर्ष में खूब बोया जाता है, इसकी खेती की जाती है, लेकिन दुनिया में अमेरिका तथा यूरोप इसके सबसे अधिक खेती करने वाले, उत्पादन करने वाले देश हैं। कहते हैं कि चुकंदर से शक्कर यानी चीनी भी बनाई जाती है, जो गन्ने की चीनी के जैसी ही सफ़ेद रंग की दिखाई देती है। अब दोस्तों इस वीडियो में हमने चुकंदर के विभिन्न भाषाओं में नामों व उत्पत्ति स्थान आदि के बारे में बात की। तो दोस्तों जड़ी बूटियों का प्रयोग करें और अपने व अपने परिवार के स्वास्थ्य की रक्षा करें। अगली वीडियो में फिर मिलते हैं चुकंदर के बारे में और अधिक जानकारी लेकर। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय आयुर्वेद।